chelsea हार गई है न्यूकासल से 4-1 की स्कोर लाइन से और मोए मोए हो चुका है यहाँ पे। और जिन लोगों को नहीं पता कि मोए मोए क्या है, ये है मोए मोए। जब भी दुखी हो जाते हैं हम तो मोए मोए करते हैं और एक काफ़ी ट्रेंडिंग मीम चल रहा है ये, तो आप Instagram वगैरह पे देखेंगे तो इसका काफ़ी मजाक भी उड़ाया जा रहा है। तो कुल मिला के एक लाइट हार्टेड तरीके से अगर कुछ गलत हो जाए आपके साथ तो उसको मोए मोए बोल के आप डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो देखिए, मैं दुखी बहुत ज़्यादा इसलिए नहीं हूँ क्योंकि जो संडे को हुआ था, अभी पिछले संडे को जो इंडिया वर्ल्ड कप के फाइनल में हार गई थी, तो उतना हार्ट ब्रेक हमने देख लिया, तो उससे ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग कुछ हो नहीं सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये chelsea की जो हार है इससे मैं कंसर्न नहीं हूँ, या जिस तरीके का आज हमको गेम देखने को मिला है उससे मैं ज़्यादा वो डिस्टर्ब्ड नहीं हूँ, ऐसा नहीं है। बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस थी और बात करूँगा मैं कि आगे क्या मुझे लगता है कि chelsea का सीज़न कैसे जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे न्यूकासल को बधाई देना चाहता हूँ, न्यूकासल फैंस को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि बहुत ही बेहतरीन गेम खेला है न्यूकासल ने। और अगर आप 90 मिनट के भी मतलब एडिट टाइम में भी देखें आप सेकंड हाफ के, तो प्रॉपर प्रेस कर रही थी न्यूकासल, हंगर दिख रही थी न्यूकासल, हंगर दिख रही थी न्यूकासल में, वो हमसे ज़्यादा चाहते थे ये मैच जीतना और दिख रहा था कि वो किस माइंडसेट के साथ और किस इंटेंसिटी के साथ खेलने आए, जो कि हमें बिल्कुल नहीं दिखा। तो बिल्कुल वो डिजर्व करते हैं ये मैच जीतना, कोई डाउट ही नहीं है इसमें। एक जो बस चीज़ जो खटक रही है थोड़ी सी कि जो लिंटन जिन्होंने तीसरा गोल स्कोर किया न्यूकासल के लिए, मुझे नहीं लगता उनको पिच पे होना चाहिए था। फर्स्ट हाफ के एंड में जिस तरीके से उन्होंने क्लोज लाइन मारा रीस जेम्स को, जेबीएल की याद आ गई बाय गॉड, तो वो एक रेड कार्ड होना चाहिए था इन my opinion. But ठीक है, रूल्स क्या कहते हैं क्या नहीं है क्या है मुझे नहीं मालूम, but I think it should have been a sending off और चेक होना चाहिए था वो। बट ये क्या है, अगर मैं ऐसे बोलूँ ना कि वो तो जो लिंटन को रेड कार्ड नहीं मिला वरना हम जीत जाते, नहीं, ये न्यूकासल की परफॉर्मेंस की तौहीन होगी और इस मोमेंट के पीछे हम छुप नहीं सकते कि हमारी परफॉर्मेंस जो थी वो तो अच्छी थी, वो तो रेड कार्ड मिल गया होता न्यूकासल को तो हम जीत जाते, नहीं ऐसा नहीं है। Newcastle deserve to win this game 100%, और सिर्फ एक रेड कार्ड कॉल अगर हमारी तरफ नहीं गया तो हम ये नहीं बोल सकते कि हमको ये मैच जीतना चाहिए था। बट जो मोमेंट है, जो फैक्ट्स है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये बात हो गई साइड में। और अब जो है मैं बात करता हूँ कि chelsea के लिए गलत क्या हुआ इस मैच में। तो देखिए, सबसे पहले तो जब लेस्ली ओगुचुकू को यहाँ पे स्टार्ट दिया गया था तो ये एक पोचेटिनो ने बात रखी कि काइसेडो जो है काफ़ी लेट आए इंटरनेशनल ब्रेक से, तो ऑब्वियसली उनके मिनट्स मैनेज करने ज़रूरी हैं और एकदम से उनको डाल नहीं सकते ऐसे गेम में, रेडी नहीं थे वो, एक ही ट्रेनिंग सेशन उन्होंने अटेंड किया था। तो आप कह सकते हैं कि सही डिसीजन था और बस एक डिसासी की जगह बदियाशील को स्टार्ट कराया गया था, तो इतनी कोई मुझे दिक्कत नहीं थी टीम सिलेक्शन से। अब जैसा मैंने कहा आपको कि हंगर न्यूकासल में बहुत ज़्यादा दिख रही थी, जैसे फर्स्ट मिनट से वो प्रेस कर रहे थे हमको, और I think twenty twenty first minute तक बिल्कुल न्यूकासल का ही दबदबा बना हुआ था। थोड़ा हमको ब्रेक पे चांसेस मिल रहे थे, काउंटर अटैक पे, बट उन चांसेस को हम ज़्यादा कुछ कन्वर्ट नहीं कर पा रहे थे। उसके बाद एक गोल स्कोर करती है न्यूकासल और बहुत ही बेहतरीन फिनिश अलेक्जेंडर इसाक की, और किसी भी तरीके का कोई चांस नहीं था वहाँ पे हमारे लिए उस गोल को रोकने का। थोड़ा स्विच ऑफ ज़रूर हुआ हम डिफेंस में, बट ठीक है, हमने इस तरीके की गलतियाँ हर मैच में की हैं। पिछले अगर आप दो तीन मैच देखें तो बर्नली के अगेंस्ट हमने पहले गोल खाया था, मैन सिटी के अगेंस्ट हमने पहले गोल खाया था, और भी एक दो मैचेस हैं जिनमें हमने पहले गोल खाया था। लेकिन ऐसा नहीं था कि हम वहाँ पे गोल खा के और गोल कंसीड करके हम जो है बिल्कुल एकदम फ्लैट हो गए थे या हमने कुछ किया नहीं, फिर रिस्पॉन्ड नहीं किया था मैच में या कम बैक नहीं किया था। तो ऐसा नहीं था कि एकदम ही जो हालत थी हमारी ख़राब थी। उसके बाद जैसा मैंने कहा पंद्रह बीस मिनट न्यूकासल ने डोमिनेट किया। उसके बाद हमने जैसे जैसे हम सेटल हुए मैच में थोड़ा सा, और जिस तरीके से धीरे धीरे हम थोड़ा सा समझने लगे कि गेम का पेस क्या है, क्या रिक्वायर्ड है हमारे प्लेयर से, तो वापस आने लगे हम गेम में। और क्या कहने, रहीम स्टर्लिंग की शानदार फ्री किक, और बहुत ही ज़्यादा उस पर बिलीफ मिला एक उस फ्री किक के बाद कि हम कुछ कर सकते हैं। इसी बीच जो है एक आप कह सकते हैं कि कॉनर गैलेगर को एक अच्छा चांस मिलता है वहाँ पर, और फर्स्ट हाफ के एंड में स्कोर जो है वो टू वन हो सकता था। गलती की थी निक पोप ने, लेकिन उसका वो फ़ायदा नहीं उठा पाए। और हमेशा हम कहते हैं कि अगर इतने आप डिफिकल्ट गेम्स खेल रहे हैं, न्यूकासल अवे जैसा डिफिकल्ट गेम होता है, तो आपको वो चांसेस लेने पड़ेंगे। यहीं पे ही जो है अब फर्स्ट हाफ के एंड में वो जोलिंटन वाली चीज़ होती है। फर्स्ट हाफ में हम जाते हैं वन वन के स्कोर लाइन पे, तो हमें लगता है कि हाँ चलो ठीक है, वन वन अभी सही है, अब हमको जो पेस है गेम का समझ आ गया है, क्या रिक्वायरमेंट है इस गेम की। सेकेंड हाफ में आके ना इस तरीके का हमको गेम खेलना है कि न्यूकासल को मैच करना है टो टू टो, और जिस इंटेंसिटी से न्यूकासल खेल रही है ना उसी इंटेंसिटी से हमको उनके अगेंस्ट खेलना और जवाब देना है कि भाई हम जो है आपको इतना आसानी से सेटल नहीं होने देंगे गेम में, आप हमको ज़रूर प्रेस कर रहे हैं लेकिन हमारे पास भी जवाब है आपकी इस प्रेसिंग का। लेकिन सेकेंड हाफ में तो जो हुआ, हम बिल्कुल ही बिखर गए, क्रम्बल कर गए बुरी तरीके से। डिसिप्लिन इश्यूज, जिस तरीके से रहीम स्टर्लिंग को येलो कार्ड मिला, रीस जेम्स एक ऑलरेडी एक येलो कार्ड पे थे, जिस तरीके से उन्होंने रेड कार्ड ले लिया, वो फालतू में उन्होंने वो टैकल मार रहा है। एस chelsea कैप्टन बहुत ही गैर जिम्मेदाराना हरकत थी वो, और क्रिटिसाइज़ करूंगा मैं रीस जेम्स को कि वो उनको करने की ज़रूरत नहीं थी, वहाँ पे वो उन्होंने किया, बहुत ख़राब बात है, बहुत गलत बात है। दूसरी चीज़ हम यहाँ पर कहते हैं कि इस टीम में क्या है कि एक्सपीरियंस की कमी है, लीडरशिप की कमी है, लेकिन जब थियागो सिल्वा जैसे एक एलीट और एक बेहतरीन और एक एक्सपीरियंस्ड सेंटर बैक इस तरीके की बहुत गंदी गलती करते हैं तीसरे गोल के लिए, जोलिंटन के लिए, तो इसमें हम कुछ कह नहीं सकते। मतलब इतनी गंदी आपने इंडिविजुअल मिस्टेक की है यहाँ पे, और इंडिविजुअल मिस्टेक के बाद इंडिविजुअल मिस्टेक, कुकुरेया ने जिस तरीके से, अब आप कह सकते हैं कि ही वॉज नाइव, वो हालैंड वाली पेनल्टी पे मैन सिटी के अगेंस्ट, सैंचेज की वो गलती आर्सेनल के अगेंस्ट। तो क्या हो रहा है कि हम जिन गेम्स में गंदा खेलते हैं वो तो हार ही रहे हैं, जिन गेम्स में अच्छा खेलने की कोशिश करते हैं उनमें इंडिविजुअल मिस्टेक्स के चलते जो है हम अपनी दिक्कतें खुद बढ़ा लेते हैं। और आज फिर से वही बात, जब लग रहा था कि हम सेकंड हाफ में शायद कमबैक करने की उसमें है लसेल्स के दूसरे गोल के बाद, which brings me to the point कि हम लोगों से सेट पीस डिफेंडिंग नहीं होती। वो तो हम एक दो ओकेजन्स पे लगी रहे थे, सैंचेज दो तीन बार स्लिप हो गए कॉर्नर डिफेंड करते करते। एक तो बहुत ही अच्छा चांस मिला था जोलिंटन को, जो उन्होंने ओपन गोल में आ, मार सकते थे, वो बॉल को नेट एकदम खाली था और उन्होंने बाहर मार दी वो बॉल। तो सेट पीसेस जो है हमारी और जो डिलीवरीज हैं बॉक्स के अंदर, उनको हम डिफेंड नहीं कर पा रहे हैं बिल्कुल भी। तो ये एक चीज़ है, फूड फॉर थॉट है हमारे कोचिंग स्टाफ के लिए कि इस चीज़ को कैसे बेहतर किया जा सकता है। और ये जो है बार बार हम अभी अकांजी का आप गोल देख लीजिए पिछले मैच में, डायर ने ऑलमोस्ट गोल मार दिया था वो स्पर्स के अगेंस्ट जो हमारा मैच हुआ था उसमें, और भी आज लसेल्स का गोल हो गया, एक दो ओकेजन्स और है जब हमने बहुत ही बेकार तरीके के जो है गोल कंसीड किए हैं इन पोजीशंस में। अगर कोई एक डिसेंट सेट पीस टेकर होता है, जेम्स वार्ड प्राउस ने वो कॉर्नर मारा था वेस्ट हैम के अगेंस्ट, मुझे याद आ रहा है जब नाइफ एगर्ड ने गोल किया था। तो ये रिपीट हो रही है चीज़ और आप हर मैच में ससेप्टेबल हैं ये सब चीज़ें के, तो आपको इस चीज़ का सॉल्यूशन बहुत जल्दी फाइंड करना पड़ेगा। आप बहुत ज़्यादा जो है एक ही एक तरीके से गोल खाए जा रहे हैं और इससे आपकी एक नाकामी दिख रही है कि या तो आप स्विच ऑन नहीं रहते हैं, या आप में कैपेबिलिटी नहीं है, या आपका प्लान जो है वो सही नहीं है अगेन सेट पीस डिफेंडिंग। तो इस चीज़ का जो है खासा अब हमको ध्यान रखना पड़ेगा going into the next games. और दो साल से हमारी ये बहुत एक गंदी आदत रही है कि हम सेट पीसेस से, और स्पेशली जब एक ऑकवर्ड एंगल से डिलीवरी आती है ना, तो वहाँ पे हम डिफेंड ही नहीं कर पाते उन चीज़ों को, चाहे कोई भी सेंटर बैक खेल रहा हो। तो ये एक सिस्टेमिक इशू है, ये एक आप सेट पीस के अगेंस्ट आपकी क्या स्ट्रेटजी है, किस तरीके से आप लाइनअप होते हैं, वो इशू है, rather than an ability issue कि अगर मान लीजिए थियागो सिल्वा से ही गलती हो रही होती, या कॉलविल से ही गलती हो रही होती, या डिसासी से ही गलती हो रही, तो हम बोलते कि हाँ चल इस एक बंदे की गलती की वजह से बार बार कॉर्नर पे या सेट पीस पे गोल पड़ रहा है। लेकिन ये जो चीज़ है ये पूरी एक सिस्टम और एक पूरी टीम की गलती है, तो इसको हमको सॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पर देखिए ये जो टीम है ना, एक जो ये बहुत गलत कर रही है ये chelsea की टीम, वो ये है कि जो भी मोमेंटम मिलता है ना एक अच्छी परफॉर्मेंस के बाद, उसको ये ज़ाया कर देते हैं, उसको बिल्कुल ही वेस्ट कर देते हैं। चाहे वो आर्सेनल के अगेंस्ट अच्छा खेल के ब्रेंटफोर्ड से हार जाना हो, चाहे ये सिटी के अगेंस्ट एक बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देके न्यूकासल से हार जाना हो। तो बहुत ही ज़्यादा एक गंदी और घटिया किस्म की परफॉर्मेंस आज आपने दी है, इतना बढ़िया खेल के सिटी के अगेंस्ट, जब हमको लगता है कि यार टीम is back, जब हमको लगता है कि हम जो है बहुत अच्छा खेल सकते हैं। लिवरपूल के अगेंस्ट फिर से अच्छी परफॉर्मेंस देके वेस्ट हैम से हार जाना अगले हफ्ते। तो ये जो एक विशियस सर्कल चल रहा है ना, उससे हो क्या रहा है कि अच्छी टीम्स के अगेंस्ट तो अच्छा खेल के, ऑब्वियसली न्यूकासल भी एक टॉप टीम है, बट सिटी, लिवरपूल, आर्सेनल के अगेंस्ट अच्छा खेल के आपने तीन पॉइंट नहीं लिए, वो तीनों मैच आपने ड्रॉ कर ली। और उसके बाद जब आपको लगता है कि चलो ये मोमेंटम हम राइड करेंगे नेक्स्ट गेम में और जो नेक्स्ट टीम होगी, जैसे आज न्यू कासल को कायदे से आपको हराना चाहिए था, न्यू कासल की मेन टीम नहीं खेल रही थी आज। आज उनके वो एक माइली करके बच्चा खेल रहा था उनका सत्रह साल का, क्या बढ़िया परफॉर्मेंस थी उसकी। तो पूरी न्यू कासल की एक टीम थी जो वो चाहेंगे कि और बेहतर हो सके अगर उनके सारे फर्स्ट टीम प्लेयर्स अवेलेबल होते सिलेक्शन के लिए, लेकिन वो सेकंड स्ट्रिंग टीम तो नहीं कहूंगा मैं, बट हाँ फर्स्ट चॉइस प्लेयर्स तो कतई नहीं थे। तो ऐसा नहीं है कि इंजरी की कंसर्न सिर्फ आपको है, इंजरी की कंसर्न कंसर्न न्यूकासल को भी थी और उसके बावजूद उन्होंने गेम को बहुत बेहतरीन तरीके से मैनेज किया और बहुत अच्छे से उन्होंने जो है आज chelsea को एक तरफा हराया है। तो ये आपके साथ ही क्यों प्रॉब्लम हो रही है, बाकी टीम्स के साथ भी तो सेम प्रॉब्लम है ना, क्यों आप इस चीज़ को नहीं कर पा रहे हैं सॉल्व? तो सीधी सी बात है, इस टीम में जो है नाइव प्लेयर्स बहुत ज़्यादा है, इनएक्सपीरियंस प्लेयर्स बहुत ज़्यादा है। एबिलिटी का क्वेश्चन नहीं है, इट्स अ क्वेश्चन अबाउट कि आप अपना दिमाग जो उसको स्थिर रख पाते हैं कि नहीं। जैसे ही हम मैच में पीछे होते हैं, अगर मोमेंटम बना हुआ है और हमने एक दो चांसेस ले लिए तब तो कमबैक हो जाता है। यहीं पे ही अगर हम कुछ गलत गोल कंसीड कर दें और अवे फ्रॉम होम है, फैंस का सपोर्ट इतना महसूस नहीं हो रहा है, पैनिक करने लग जाता है। और आज पैनिक दिखा मुझे, पहली बार कोल पाल्मर में पैनिक दिखा मुझे आज। आ, उसके बाद जो प्लेयर्स जैसे गैलेगर हो गए, उनकी परफॉर्मेंस आज अच्छी नहीं थी। और इसके बाद अगर मैं बात करूं स्टर्लिंग के अलावा, टू बी ऑनेस्ट मुझे किसी की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं लगी। एंजो ने एक दो बार मतलब ठीक है भाई, because you have to force it, अब आप पीछे हो गए तो बॉल जो है सीधा चलाइए, जो आप अच्छा ऑप्शन और बेहतर ऑप्शन आप देख सकते हैं, आपको काम रहना है, कंपोज्ड रहना है, वो आप नहीं देख रहे हैं। और डिसिप्लिन एक बहुत बड़ा इशू है इस टीम का। चार गोल आपने दो मैचेस में लगातार कंसीड किए, वो तो है ही, डिफेंसिव इश्यूज तो हैं। डिसिप्लिन के जैसे कितनी आसानी से हम येलो कार्ड ले लेते हैं, मतलब जैक्सन को पांच येलो कार्ड की वजह से एक सस्पेंशन मिल चुका है, रीस जेम्स ने आज दो येलो कार्ड ले लिए फालतू के, दूसरा येलो कार्ड जिसकी ज़रूरत नहीं थी। और मैं ब्लेम करता हूँ उनको कि उन्होंने उस उस समय टीम को जो है एक बहुत गलत जगह पे छोड़ दिया जहाँ पर उनकी ज़रूरत थी बहुत ज़्यादा। उनकी वजह से मैं कहूँगा कि चौथा गोल आया और आप कह सकते हैं कि और भी एक दो जगहों पे जहाँ हमारे प्लेयर्स को अननेसेसरी येलो कार्ड मिले वो अवॉइड हो सकते थे। पोचेटिनो को खुद साइडलाइन बैन मिला हुआ है इस मैच में, बिकॉज उनको तीन येलो कार्ड मिल गए थे। तो इससे क्या मैसेज जा रहा है, पोचेटिनो खुद बैन है इस मैच के लिए टेक्निकल एरिया में खड़े होने के लिए, और वो खुद जो है स्टैंड्स में बैठे थे। तो वो क्या खुद मैसेज दे रहे हैं एज अ मैनेजर कि भाई मैं तो खुद ही इतना इनडिसिप्लिन्ड हूँ, तो तुम लेकिन अपने डिसिप्लिन का ध्यान रखो। तो मैनेजर को यहाँ पे एज एग्जाम्पल सेट करना होगा। अब देखिए, मैं यहाँ पे ये नहीं बोलूँगा अगेन रिएक्शनरी होके कि सैक कर दो मैनेजर को या आप यहाँ पे निकाल दो पोचेटिनो को, नया मैनेजर आएगा वही चीज़ें ठीक करेगा। नहीं, कोई मैनेजर आके अभी एकदम से चीज़ें ठीक नहीं कर सकता, पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। मैं अभी भी बोल रहा हूँ, इस टीम में हमने अच्छी बातें देखी हैं, अभी पिछले कुछ मैचेस में हमने अच्छे साइंस देखे हैं, वो सारी चीज़ें जो है एक साथ क्लिक होने में टाइम लगेगा और एक्सपीरियंस जो है उसकी कमी साफ छलक रही है। और जब एक्सपीरियंस प्लेयर्स अच्छा नहीं करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए। केस इन पॉइंट आज थियागो सिल्वा, थियागो सिल्वा की मैंने तारीफ़ करी थी मैच से पहले कि आज हमारे वो ओल्डेस्ट आउटफील्ड प्लेयर बन गए premier league हिस्ट्री में, थर्टी नाइन ईयर्स और सिक्सटी फोर डेज़ की एज के, जिन्होंने हमारे लिए आज पिच पे कदम रखा। लेकिन अगर आप देखें वो जो उन्होंने जो लिंटन के गोल में जो उनसे गलती हुई, उसके पहले भी एक वो कॉर्नर के टाइम पे, मतलब कॉर्नर फ्लैग के पास बॉल थी, वो क्लियर करना चाह रहे थे और उसको कर नहीं पाए थे, उलझ गए थे थोड़ा सा। तो क्या उन्हें रेस्ट की ज़रूरत है, क्या वो थोड़ा सा स्लो हो गए हैं, क्या अब हमें मूव ऑन करना चाहिए? अब ये देखिए बहुत हार्श हो जाता है एक ख़राब मोमेंट, एक ख़राब परफॉर्मेंस के बाद। यही चीज़ होती है जब आप एक ऐसे पॉइंट पे होते हैं ना। अब जैसे देखिए chelsea का एज अ क्लब एक बिलियन आपने खर्च किया, एक भी हार जो है आपके यही सवाल उठेंगे, क्या आपने घटिया प्लेयर साइन किए हैं, क्या मैनेजर को सैक करना चाहिए, क्योंकि आप बहुत स्क्रूटनी में आ जाते हैं। सेम चीज़ थियागो सिल्वा के साथ, चालीस साल के हो गए हैं, क्योंकि अब वो चालीस साल के हो गए हैं तो आपको लगता है कि चलो जब तक अच्छा खेल रहा है तब तक तो ठीक है, लेकिन जैसे ही कोई गलती होगी, अरे यार ये तो चालीस साल का हो गया है बंदा, ये स्लो हो गया है, सोच शायद उस पेस से नहीं पा रहा, दिमाग जहाँ जा रहा है वहाँ शायद शरीर साथ नहीं दे रहा, गलतियाँ हो रही हैं। बहुत हार्श है मेरे हिसाब से। ठीक है, गलती की वजह से हमने आज फिर से एक मैच हारा है, बट मैं यहाँ पे न्यूकासल को बहुत ज़्यादा क्रेडिट दे रहा हूँ और हम हमसे है ना किसी भी तरीके की डिज़ायर या किसी भी तरीके की आग नहीं दिखी मुझे, और वो बहुत कंसर्निंग है मेरे लिए एज अ chelsea फ़ैन, क्योंकि कंसिस्टेंसी हम बिल्कुल ही नहीं पकड़ पा रहे हैं इस सीजन। तो I don't know where this season will go. I think again we will finish bottom half में या tenth, I think so, eighth ninth में भी। ऑल डिपेंड्स ऑन कि हम एक रन पे जाते हैं कि नहीं, एक विनिंग रन पे। हमको एक आठ नौ मैच का अनबीटन रन चाहिए जहाँ पे सात आठ मैच आप जीते हो, एक दो मैच आप ड्रॉ कर लें, और वो हो सकता है, बट you never know कि क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम इस chelsea टीम से। तो मैं तो कुछ एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ टू बी ऑनेस्ट, और ऐसा है भी नहीं कि हो नहीं सकता। टीम बहुत अच्छी है, makings of a good team are there, मैं कई बार बोल चुका हूँ ये बात। लेकिन अगेन फिर से वही वाली बात है कि आप मोमेंटम क्यों नहीं राइड कर पा रहे हैं, आप बार बार इनएक्सपीरियंस दिखा रहे हैं, आप क्यों सेम गलतियां बार बार कर रहे हैं, रिपीट हो रही हैं सेम गलतियां ना, बार बार रिपीट हो रही है, रिपीट हो रही है। तो पॉचेटिनो को थोड़ा टाइम लगेगा इन सब चीज़ों को सही करने में, बट ये जो परफॉर्मेंस है बहुत ही घटिया और एकदम कूड़ेदान में फेंक देने वाली परफॉर्मेंस है, और इसका आप जो है इसके बारे में आप तारीफ में कुछ नहीं कह सकते। अपार्ट फ्रॉम रहीम स्टर्लिंग कोई भी प्लेयर अच्छा नहीं था। Shout out to Raheem Sterling वैसे, जिस तरीके से वो फॉर्म में आए हैं और अच्छा कर रहे हैं, तो अजीब सी बहुत ही घटिया किस्म की बेकार परफॉर्मेंस। अब नेक्स्ट मैच हमारा ब्राइटन से है, फिर यूनाइटेड से। अब अगेन ब्राइटन के अगेंस्ट अच्छा खेलोगे आप, फिर यूनाइटेड के अगेंस्ट ख़राब खेलोगे, तो यही यही चलता अगर रहेगा तो मुझे नहीं लगता कि हम इस सीज़न ज़्यादा कुछ अचीव कर पाएंगे। तो इनकन्सिस्टेंसी जो है इसका एक रन हमको तोड़ना पड़ेगा। और मैं अभी खारिज नहीं करूंगा किसी भी प्लेयर को कि ये प्लेयर ख़राब है, ये प्लेयर अच्छा है बहुत ज़्यादा, या मैनेजर ख़राब है।
हर तरीके का साइन देखा इस सीज़न, अच्छी football भी खेली है, ख़राब भी खेली है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि पॉइंट बहुत कम है टेबल पे और I don't know कि सीज़न किस डायरेक्शन में जाएगा। All is not lost, hope अभी भी रखनी पड़ेगी कि चीज़ें सुधर जाएंगी, लेकिन सुधरेंगी कैसे वो देखना होगा। और let's hope कि एनकुंकू के आने के बाद चीज़ें सुधर जाएं, बट मुश्किल लग रही है जिस तरीके से एज अ यूनिट हम कभी कभी क्रम्बल कर जा रहे हैं ना, बड़ा मुश्किल है। तो let's see what happens near future में। आपकी क्या राय है इस पे? Please do let me know in the comment section. I think Newcastle definitely deserve to win. और जोलिंटन के रेड कार्ड के पीछे हम छुप नहीं सकते, पोटेंशियल रेड कार्ड के पीछे uh, हमको मानना पड़ेगा कि हमारी आज परफॉर्मेंस बहुत ख़राब थी और घटिया खेले हम, और इससे हमको बाउंस बैक करना पड़ेगा। तो बताइएगा जो भी आपके थॉट्स है, please do let me know, और फिर मिलते हैं आपसे जल्दी। जब तक ध्यान रखिए अपना, टेक केयर।